Yes dear student, reported speech class ninth और टेंथ के लिए, एट में भी ये टॉपिक लगता है reported speech. First of all मैं बता दूं आपको, इस सेंटेंस के दो पार्ट हैं, रिपोर्टेड वर्ब जो कॉमा से सेपरेट है और रिपोर्टेड स्पीच जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है। Two types of changes. Active passive voice में केवल थ्री टाइप के सेंटेंस जो हैं उन्हीं के एक्टिव से पैसिव बनती हैं, assertive, interrogative, imperative. But reported speech में ऐसा नहीं है। फाइव टाइप के सेंटेंसेस हैं, assertive, interrogative, imperative, exclamatory, optative. इन सभी के डायरेक्ट से इनडायरेक्ट जिसे हम कहें वो सेंटेंसेस कंपोज होते हैं। Two types of changes are there that can be apply in every sentence, जो हर सेंटेंस में अप्लाई किए जाएंगे। Number one change of person and number two change of tense. देखते चलें चेंज ऑफ पर्सन में आप लोगों को क्या करना है। यहाँ छोटा सा एक फॉर्मूला मैंने लिखा है, S O N upon one two three. अब ये क्या है, इसको कैसे एग्जीक्यूट करना है। S it mean subject, O for object, N for no change. One it means first person I N V, two it means second person you, and three it means third person he, she, they, it, name. अब ध्यान रखिए इसको इस तरह से एग्जीक्यूट करना है। ये नंबर वन यानी फर्स्ट पर्सन जो है वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, and third person no change, उसे बिल्कुल भी चेंज नहीं किया जाएगा। चेंज ऑफ टेंस, वर्ब की first form, if you have a first form with S S in your reported speech then you will convert into second form of the verb. Verb की सेकंड फॉर्म के होने पर आपको हैड प्लस थर्ड फॉर्म में पुट कर देना है। बस ये छोटे से दो रूल हैं, कई सारी बुक्स हैं, कई सारे रूल्स हैं जो बहुत कंफ्यूज करते हैं, लेकिन आप इन दो रूल्स को ध्यान में रखें। जब सेंटेंस के एक्सरसाइज में कराऊंगा तब ये और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। अब नेक्स्ट पोर्शन में आपको बताता हूँ रिपोर्टेड स्पीच और कंजक्शन के बारे में, जो आपको हर सेंटेंस में कंजक्शन अप्लाई करना पड़ेगा। सेंटेंस अगर आपका एसर्टिव है तब आपको रिपोर्टेड स्पीच में डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते वक्त दैट कंजक्शन पुट करना है। अगर सेंटेंस आपका इंटरोगेटिव है, हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होने वाला, तब आप इफ और वेदर पुट करेंगे। इंटरोगेटिव के होने पर डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्टिंग अगर हो रही है रिपोर्टेड स्पीच तो same W H word as a conjunction बन जाएगा। इंपेरेटिव के होने पर टू, एक्सक्लेमेटरी के होने पर दैट और ऑप्टेटिव के होने पर दैट। अब आगे और भी कुछ रूल्स हैं वो मैं आपको और बताता हूँ इसके।